Hello friend, welcome to my channel. आज आज हम वीडियो पर ये बात करते हैं कि चेहरे पर सफ़ेद दाग और पैच हटाने के लिए कौन से घरेलू उपाय अपना सकते हैं। लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिलाऊं, अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही जानकारी के लिए प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए हम चेहरे पर सफ़ेद दाग और पैच मिटाने के लिए कौन से घरेलू उपाय अपना सकते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। जैसे कि चेहरे पर कील मुहासे, दाग धब्बे जैसी समस्याएँ बहुत आम हैं। चेहरे पर काले निशान और दाग धब्बे होना तो बहुत सामान्य है, लेकिन अक्सर देखा जाता है कि कुछ लोगों की चेहरे पर शरीर की त्वचा पर सफ़ेद दाग और पैच देखने को मिलते हैं। चेहरे पर त्वचा पर सफ़ेद दाग और पैच की समस्या को सेहुआ कहा जाता है। सेहुआ त्वचा की एक ऐसी स्थिति है जिसमें त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन हो जाता है, जो कि काफ़ी सामान्य समस्या है। हालाँकि इसके अलावा चेहरे पर सफ़ेद दाग और पैच की समस्या किसी फूड या प्रोडक्ट से एलर्जी के कारण भी होती है, जैसे कि कुछ लोग मछली के सेवन के बाद दूध का सेवन करते हैं। चेहरे पर सफ़ेद दाग देखने में काफ़ी भद्दे लगते हैं और सुंदरता को भी बिगाड़ते हैं। तो ऐसे में चेहरे पर सफ़ेद पैच या दाग का घरेलू इलाज के रूप में सबसे पहले प्रभावित हिस्से पर एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। टी ट्री ऑयल की तरह एलोवेरा भी एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी फंगल गुणों से भरपूर होता है, जिससे यह त्वचा के दाग धब्बों को हटाने में बहुत प्रभावी है। आप रात में सोने से पहले एलोवेरा जेल प्रभावित हिस्से पर लगा सकते हैं या दिन में भी दो से तीन बार लगा सकते हैं। आप ताज़ा एलोवेरा जेल का इस्तेमाल करें तो बहुत अच्छा है। उसके छिलकों को अच्छे से हटा लें। इसके अलावा त्वचा पर टी ट्री ऑयल का प्रयोग करें। एक बाउल में तीन से चार चम्मच टी ट्री ऑयल और एक चम्मच ऑलिव ऑयल डालकर अच्छी तरह मिलाएँ। इस मिश्रण को सफ़ेद पैच वाले हिस्से पर लगाकर कुछ समय तक मालिश करें। ऐसा नियमित रात को सोने से पहले करें और रात भर के लिए छोड़ दें। सुबह धो लें। एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल और एंटीवायरल से भरपूर यह मिश्रण त्वचा की एलर्जी और कई अन्य समस्याएँ दूर करने में आपकी मदद करेगा। और इनके अलावा दही का प्रयोग भी कारगर साबित हो सकता है। बेहतरीन प्रोबायोटिक होने के साथ ही दही विटामिन्स और मिनरल्स से भी भरपूर होती है। यह फंगल संक्रमण के लिए बहुत प्रभावी उपाय है। दही को प्रभावित हिस्से पर लगाकर कुछ मिनट मालिश करें और सूखने का इंतज़ार करें, उसके बाद धो लें। और आप चाहें तो सफ़ेद दागों से छुटकारा पाने के लिए आप लेवेंडर तेल, नारियल तेल, जैतून के तेल में शहद मिलाकर भी त्वचा पर अप्लाई कर सकते हैं। इससे भी बहुत लाभ मिलेगा।
और आयुर्वेद में हल्दी को इसके औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है। साथ ही त्वचा की कई समस्याओं को प्रयोग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। यह एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीसेप्टिक, एंटीवायरल और एंटी फंगल, एंटीऑक्सीडेंट, यहाँ तक कि एंटीबायोटिक गुणों से भरपूर होती है। सफ़ेद दाग से छुटकारा पाने के लिए आप हल्दी में नींबू का रस मिलाकर त्वचा पर लगा सकते हैं। इसे आधे घंटे के लिए त्वचा पर छोड़ दें और उसके बाद सादे पानी से धो लें। तो फ्रेंड, इस तरह से कुछ समय तक आप इन घरेलू उपाय का उपयोग करके देखें। अगर कुछ फ़ायदा दिखता है तो आप इनका इस्तेमाल करते रहें और यदि कुछ समय में इसका फ़ायदा नहीं दिखता है तो आप डॉक्टर से परामर्श ज़रूर करें। त्वचा पर सफ़ेद धब्बे होने का कारण मेलेनिन की कमी है, जो त्वचा को उसका रंग देता है और आपको यूवी किरणों से बचाने में मदद करता है। और इस बात का भी ध्यान रखें कि चेहरे की स्किन के लिए सबसे ज़रूरी विटामिन सी है। विटामिन सी का इस्तेमाल अपनी डेली रूटीन में करना चाहिए। पुरुषों में प्रतिदिन 90 मिलीग्राम और महिलाओं में 75 मिलीग्राम विटामिन सी की ज़रूरत होती है। इसके नियमित सेवन से स्किन टोन और ग्लोइंग रहती है। तो फ्रेंड, इस तरह से यदि त्वचा पर सफ़ेद दाग या पैच हो रहे हैं तो इसका मतलब है त्वचा पर सेहुआ, यानी आपकी त्वचा पर फंगस हो रहा है। अगर ये फंगस आपकी त्वचा पर कम है तो आप इस पर घरेलू उपाय कर सकते हैं और यदि यह बहुत जल्दी फैलता जा रहा है तो आप डॉक्टर से तुरंत परामर्श करें।